ॐ नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ॐ नमः शिवाय, Guruji सदा सहाय।
जय Guruji, शुक्राना Guruji. आज का सत्संग, आज का शुक्राना सत्संग इशनूर का बख्शने के लिए, हमें इशनूर बख्शने के लिए आपका लाख लाख शुक्राना। आ, मैं Guruji से 2016 में जुड़ी थी। नोएडा में मैं तब रहती थी और आ, हम लोग आ, बड़े मंदिर जाते थे मेरे पेरेंट्स के साथ। तब आ, उसके बाद फिर 2018 में हम यहाँ आ गए। यहाँ मैंने एडिसन मंदिर में Guruji के जाना स्टार्ट किया। वहाँ जाने के बाद लाइफ में कुछ बहुत पॉजिटिव चेंजेस आए जो एक्सप्लेन भी नहीं किया जा सकते, और वो सब Guruji की मेहरबानी थी। फिर हम लोगों ने 2021 में लाइक आ, हमने प्लान, हमने सोचा कि अभी हमें भी अपनी फैमिली का आगे सोचना है, तो उस आ, उसका प्लान करते हैं। तो Guruji से मांगा कि Guruji हम आ, हमें बख्शो, हमारे भी एक छोटा सा खिलौना हमारे हाथ में भी आए। तो उनके आ, बस उनके आगे अरदास लगाने की देर है। उस टाइम पे आ, हम लोगों ने मन में सोचा। उसके बाद दिवाली का दिन है 2021, हम लोग आए यहाँ पे। बाहर अंकल मिले, अंकल ने बोला आज लेट क्यों हो गए, क्योंकि हम लोग ऑलमोस्ट आरती के टाइम पहुँचे थे 2021 में। तो आ, मैंने कहा अंकल बस घर पे पूजा करते टाइम लेट हो गए। तो अंकल कहते हैं अभी दो हो ना? मैंने कहा हाँ जी। कहते कोई नहीं, अगली दिवाली तीन होके आना। फिर नवंबर की बात है, दिसंबर मैं रेगुलर थर्सडे को आती थी और हम दोनों Sunday को और इकट्ठे आते थे। तो थर्सडे को मैंने हमेशा लंगर लेना, बाहर आ, अंकल ने हमेशा पूछना कितने लंगर दूँ, मैं कहा अंकल दो। तो एक एक दिन वो कहते हैं मैं तो आज तीन दूंगा। मैं कहा अंकल जो आपकी मर्ज़ी, जो आपके मुंह से निकला है वो Guruji की मर्ज़ी है, आप तीन दे दो। दिसंबर में ये हुआ। फिर हम लोगों को एक्सपेक्टेड था जैसे कि दिसंबर में मुझे मेरी न्यूज़ मिलेगी, पर आ, मुझे एक दिन सपना आया Guruji का। तो आ, मैं इधर मंदिर में थी बाहर, और एक आंटी थे, वो सभी बच्चों को कार्ड टॉयज़ बांट रहे थे। तो मैंने आंटी को बोला कि आंटी मुझे भी टॉय दो। आंटी कहते ठीक है मैं अंदर से लेके आती हूँ। आंटी अंदर गए, उन्होंने बाहर आके किसी और अंकल को दे दिया। तो मैंने अंकल को बोला, आंटी को बोला आंटी मुझे आपने टॉय नहीं दिया। कहते आप उन अंकल से लो। तो उन अंकल की तरफ देखा तो वो स्माइल करने लगे। Then मैं यहाँ से अंदर आती हूँ, Guruji यहाँ बैठे हैं, और मैंने Guruji को बोला आंटी मुझे टॉय नहीं दे रहे। तो Guruji ने एक ब्रॉडर सी स्माइल दी और उन्होंने कहा अभी तेरा टाइम नहीं आया।
तो मैं उस टाइम तो चुप कर गई। फिर मैंने Guruji को इतना बोला कि Guruji जब टाइम आएगा ना तो अब दोबारा आप बताने ज़रूर आना मुझे। दिसंबर निकली, जैन निकला, फेब्रवरी में मुझे यहाँ पे अंकल ने बोला सत्संग करने को। मेरे माइंड में यही चलता था कि मेरी कोई न्यूज़ होगी तो मैं सत्संग करूँगी, पर अंकल ने कहा कि, मैंने अंकल को बोला अच्छा अंकल मैं Sunday करती हूँ, कहते नहीं तो आज ही करना है। सत्संग किया। उसके बाद Guruji की जो मर्ज़ी होती है वो वही करवाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट वीक एक और अंकल ने यहाँ पे सत्संग किया। उन्होंने अपने सत्संग में बोला कि आ, मेरा एक ऑलरेडी बेटा है एंड आ, उनका जब आ, बीवी आ, उनकी वाइफ जब एक्सपेक्टेड है तो वो चाहते हैं कि उनकी बेटी हो, क्योंकि दो बेटे संभालना उनके लिए बहुत टफ है। तो उस दिन मैंने घर जाके आ, अपने हस्बैंड को बोला कि अगर हम एक्सपेक्टेड होते हैं इस मंथ तो हमारे बेटी होगी। वो कहते क्यों? मैं कहा आज Guruji का मैसेज मिला है कि बेटी ही होगी अगर इस बार हुआ तो। तो उसके आ, फिर आ, शिवरात्रि आ, उस, फिर एक, उसके एक दो दिन बाद मुझे जब मैं मॉर्निंग में उठी तो मुझे ऐसा लगा कि जैसे मैंने सारी रात जय गुरु जय गुरु जी का जाप किया है। Guruji नहीं दिखे, बस माहौल घर का ऐसा था, कोई फ्रेगरेंस नहीं थी, पर ऐसा था कि जैसे डिफरेंट ही एनवायरनमेंट मेरे घर का हो। फिर इनको बोला कि ऐसा हुआ है मेरे साथ, बात गई। उसके बाद शिवरात्रि के दिन मुझे पता लगा कि मेरी गुड न्यूज़ है। एंड फिर हम लोग, फिर मैं सोचूं कि Guruji को बोला तो था कि आके बता के जाना, शायद यही उनका तरीका है बताने का, शिवरात्रि के दिन वो मुझे ऐसी न्यूज़ दे रहे हैं। उसके बाद हम लोगों के कुछ टेस्ट्स हुए, जैसे कि गए, फर्स्ट विजिट हुई, टेस्ट हुए, मेरे रिपोर्ट्स में थोड़ा सा प्रॉब्लम आया, कुछ हेरिडिटी। तो उस टाइम पे बात आई Arjun पे, उनके टेस्ट होने थे, उनके टेस्ट हुए, तो उसके बारे में थोड़ा वो बताएंगे।
जय गुरु जी। वैसे तो स्टेज फेयर नहीं है पर आज बड़ा <laughs> हो रहा है। सो ऑब्वियसली शुक्राना सत्संग हम जो कर रहे हैं ऑब्वियसली इशनूर के लिए। और जैसे Ridhima ने बोला कि एक पॉइंट ऐसा आया, everything was good, whole pregnancy was good good, पूरा पीरियड अच्छा जा रहा था और हम कुछ नहीं सोच रहे थे, हम आ रहे थे, सेवा कर रहे थे, जा रहे थे घर, पॉजिटिव थे। पर uh, एक एक पॉइंट ऐसा आ गया जब मेरे पे सारी बात आ गई कि अब तुम्हारी रिपोर्ट सही आएगी तो ये आगे जाएगा काम, नहीं तो यहाँ पे रोक सकते हैं। तो उस पॉइंट पे आके मैंने आ, मुझे लगा कि अब मुझे तो सिर्फ अरदास करनी है तो मुझे आना चाहिए। तो मैं आया और मैंने Guruji को बोला कि Guruji अब मेरे हाथ में है, आप देख लो, आ, मैं नहीं कुछ कर सकता और आपको देखना है।
अ, फिर मेरी डॉक्टर ने बोला कि वो खुद ही हमें कॉन्फिडेंस देती रही कि ठीक है, डोंट वरी, तुम दोनों आ तो रहे हो।
डॉक्टर ने हमेशा ये बोला कि आपको डरने की कोई बात नहीं है, बट अपने मन का फेयर अलग था। टाइम तब तक टू थ्री मंथ्स ही हुए थे, बट इतना ज़्यादा इमोशनली हो चुका था उससे अटैचमेंट। पहले कभी लाइक हमारी मैरिज को टेन इयर्स हो गए थे, कभी ऐसा सोचा भी नहीं था कि हमें कब प्लान करना है या क्या, क्या है, कभी इस चीज़ से अटैच नहीं थे। मेरे मम्मा मुझे हमेशा कहते थे जब तुम चाहोगे ना अपने मन से तब तुम्हें ये बख्शीश मिलेगी। तो ना कभी चाहा, ना कभी इतनी एक्साइटमेंट दिखाई कि हमें अभी बेबी चाहिए या कुछ भी। पर जब इसकी न्यूज़ आई और सो, तब भी सोचा था कि ठीक है अभी हाई टाइम है, इसके बाद क्या करना है, तो अभी ही प्लान करते हैं बेबी। तो जब इसका न्यूज़ आई उसके बाद ऐसी अटैचमेंट हुई कि हर मोमेंट इसके ही लाइक अराउंड घूमने लगा। तो उसके बाद फिर अर्जुन के टेस्ट हुए। Sunday को मुझे एक दिन अर्ली मॉर्निंग में फिर गुरुजी का सपना आया और इनके टेस्ट हो चुके थे, तब तक रिपोर्ट्स नहीं आई थी। मुझे उनका सपना आया, उन्होंने सपने में आके बोला तेरा टाइम आ गया है, और <laughs> जो मांगा था उन्होंने वैसे ही वो बोला। उस दिन Sunday को जब सब डॉक्टर, सब क्लिनिक्स सब क्लोज रहते हैं, उस दिन मुझे मेरी डॉक्टर का कॉल आता है कि आपके, मैंने आपको बोला था डरने की कोई ज़रूरत नहीं, आपकी रिपोर्ट्स बिल्कुल ठीक हैं और सब सही है, बी हैप्पी। तो मैंने इनको कॉल किया, आ, मुझे डॉक्टर का कॉल आया। उस टाइम सब सपना माइंड में भी नहीं था, कुछ नहीं, वैसे इनको मॉर्निंग में बता दिया था, बट जब डॉक्टर का कॉल आया ट्वेल्व ओ क्लॉक मंदिर से, मंदिर आने से पहले, तो मैंने इनको कॉल करके बोला कि ऐसे डॉक्टर का कॉल आया एंड एवरीथिंग इज़ गुड। तो हम दोनों खुश हो गए। फिर मैंने अपने पेरेंट्स को कॉल करके बताया कि सब सही है, कोई भी डरने की बात नहीं है। फ़ोन बंद करने के बाद एकदम से एक जैसे अंदर से डिफरेंट आवाज़ आई कि हाँ आज ही तो सुबह गुरुजी का सपना आया था कि तेरा टाइम आ गया है, और आज ही उन्होंने ये रिपोर्ट Sunday को मुझे डॉक्टर को कॉल करके बता रही है, जबकि उसका वर्किंग डे भी नहीं है। अगेन वेनसडे वो मुझे कॉल करती हैं कि मैंने आपको बताना था आपकी रिपोर्ट सही है। अब Sunday क्या था और वेनसडे क्या था उसका मुझे पता नहीं है, जो करवाया इन्होंने करवाया। उसके बाद जब सारा प्रेगनेंसी निकला, आती रही यहाँ पे कि पता नहीं इन्होंने कैसे टाइम निकाल दिया। हम दोनों ने सारा टाइम हंसते हंसते निकाला। इनकी मेहर रही, जिसका मैं कितना भी शुक्राना करूँ मैं वो कम होगा। उन्होंने हर टाइम हमारे साथ रहे, जब बोलो जय गुरुजी अंग संग रहना।
अभी रिसेंट की बात है, लास्ट वीक मेरे मम्मा इंडिया में जा रहे थे, घर से निकल रहे थे, तो उन वैसे ही कह के निकले घर से, Guruji मैं जा रही हूँ, मेरे, मेरे साथ चलो, मेरे अंग संग रहना। वो गए शॉप पे गए, शॉप के बाहर सारा वो कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा था, तो आ, रोड सारी वो ख़राब थी, तो वो उतरने लगे, उनका पैड टर्न हो गया एंड she rolled on. आगे बुलडोज़र था, वो इतना रोल हो रहे थे कि जाके उन्होंने बुलडोज़र पे उनका सर लगना था। एकदम उनकी अपनी ही शॉप के एक लड़के ने उनका हाथ पकड़ के उनको खींच लिया। बाद में मम्मा कहते हैं मुझे नहीं पता उसने खींचा कि Guruji ने मुझे खींचा, क्योंकि मैंने उन्हें बोला था मेरे अंग संग रहना। इनके Guruji के साथ हर दिन सत्संग है, कब वो क्या नज़ारे दिखा देते हैं पता नहीं लगता। हम लोग मांगते रहते हैं हमें ये चाहिए हमें वो चाहिए, उनको सब पता होता है किस चीज़ का क्या राइट टाइम है। उनसे बढ़कर कोई जानी जान नहीं है। कुछ
वैसे तो मेरा अब मतलब वॉल्यूम इतना हाई रहता है, आज, आज फ्लैट हो गया। सो जिस पॉइंट पर Ridhima ने छोड़ा कि रिपोर्ट्स के लिए हम वेट करते हैं तो ठीक है, मैंने थोड़ा फिर प्रैक्टिकली सोचता हूँ, ऐसा नहीं इमोशनल हो गया कि ठीक है आए तो ये रिपोर्ट्स, अब Guruji क्या करेंगे उस रिपोर्ट्स में, ठीक है वो कर देंगे, अगर ब्लेस हो जाए तो ठीक, that's okay. पर हमें इमोशनल कनेक्ट है तो मैं अपनी वाइफ को जाकर रोज़ देख रहा हूँ, I feel कि हाँ वो बहुत डाउन है, let let her be positive. तो उस केस में बस मैं आ रहा हूँ और मांग रहा हूँ कि हाँ ठीक है, मैं शुक्राना करूँगा, उस दिन मैं आऊँगा यहाँ पे आपको, क्योंकि मैं पहले इस, इस वे से इतना वाकिफ़ नहीं था और मुझे इतना अच्छा नहीं लगता था कि आप अपने इतने इमोशंस इतना ओपनली बता दो सबको, तो it's very tough <laughs> जो मुझे <laughs> अभी फील भी हो रहा है, तो इसलिए that's it. तो जो सभी आए यहाँ पे उनके लिए thank you, और आप इशनूर को अपने मन से ब्लेसिंग दो, that's it, thanks.
जय Guruji, शुक्राना Guruji.
ॐ नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ॐ नमः शिवाय, Guruji सदा सहाय।